देश की सबसे पुरानी पार्टी कांग्रेस को चुनाव लड़ने के लिए पैसों की जरूरत पड़ गई है और इसके लिए पार्टी ने देश की जनता के सामने हाथ फैलाए हैं। कांग्रेस ने आगामी Lok Sabha चुनाव से कुछ महीने पहले ऑनलाइन चंदा इकट्ठा करने के लिए Donate for देश नाम से अभियान शुरू करने का फैसला लिया है। कांग्रेस ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कहा कि हम भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की 138 वर्ष की यात्रा पहले ही पूरी कर चुके हैं।
Today we are announcing Indian National Congress online crowdfunding
इस वर्ष अपना स्थापना दिवस की वर्षगांठ पर हम 28 दिसंबर को नागपुर में एक विशाल रैली का आयोजन कर रहे हैं।
initiative of Congress Party. Today we are announcing Indian National Congress online crowdfunding initiative, a big initiative of Congress Party of online crowdfunding. Launch of Donate for Desh. Launch of Donate for Desh. This is the name of this campaign. We are very proud to announce this crowdfunding campaign, Donate for Desh.
कांग्रेस के नेता वेणुगोपाल ने बताया कि कांग्रेस राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे 18 दिसंबर को इस अभियान की शुरुआत करेंगे।
और ये series of Donate for Desh एक अम्ब्रेला है जिसके अधीन सीरीज ऑफ कैंपेन्स होंगे। नेक्स्ट, सबसे पहला कैंपेन हम लोगों का इसके अंदर है, हमारे 138 वर्ष कांग्रेस पार्टी के जो पूरे हो रहे हैं, इसके लिए हम तमाम कांग्रेस कार्यकर्ताओं से, देश के लोगों से अनुरोध करते हैं कि 138 रुपए, 1000 या 1380 रुपए या 13,800 रुपए या उसके मल्टीपल्स में वो देश के लिए, कांग्रेस पार्टी को मजबूत करने के लिए, ताकि कांग्रेस पार्टी एक बेहतर भारत के लिए आगे कार्य कर सके, इसके लिए कांग्रेस के अकाउंट के अंदर सीधे पैसे डाल दें।
कांग्रेस के Donate for देश अभियान को लेकर बीजेपी ने पलटवार किया है। बीजेपी के प्रवक्ता शहजाद पूनावाला ने सोशल मीडिया एक्स पर लिखा कि देश से लूट कर अब देश से मांग रहे हैं, धीरज साहू से मांग लीजिए ना। बता दें कि वेणुगोपाल ने दावा किया है यह सबसे बड़ा Crowd funding अभियान होगा।
Indian National Congress online crowdfunding initiative, big initiative,
उन्होंने कहा, कांग्रेस को अपने ऑनलाइन Crowd funding अभियान Donate for देश के लॉन्च की घोषणा करते हुए गर्व हो रहा है।
online crowd launch of Donate for Desh,
यह पहल 1920-1921 में Mahatma Gandhi के ऐतिहासिक तिलक स्वराज फंड से प्रेरित है।
launch of Donate for Desh. This is the